उद्धर ठाकरे तुमने मुझे कल अपने भाषन में गाली दी नमक हराम कहा इससे पहले भी सोनिया सेना के कई लोगों ने मुझे गंदी गालियां दी है धमकाया है मेरा जबड़ा तोड़ना या ओपनी मुझे मार देना या हराम खोर कहा ने इस तरह की कई अभधर गालिया इससे पहले भी मुझे सोनिया सेना ने दी है लेकिन आपने ही देखेंगे को जो भी नारिश शक्ति करन के जो ठेकेदार है उन्होंने कुछ नहीं कहा उसी भाषन में आपने जो हिमाल्याज है हिमाचल है जो की मापार्वती की जनम भूमी है उन्हें हिमाचल पुतरी कहा आपने पूरी स्टेट को नीचे गिराया है क्योंकि आप सिर्फ एक लड़की से नाराज है और वो लड़की आपके बेटे की उमर की है जीफ मिनिस्टर आप मुझसे बहुत नाराज हुए थे जब मुझे धंकाने के बाद मुंबई में मैंने वहां की तुलना क्योंकि वह आपने उसी भाषन में भारतवर्ष की तुलना पाकिस्तान से की अब वो समविदान वाले नहीं आएंगे क्योंकि उनके मुँमें कोई पैसा नहीं ठूस रहा है मैं बात कहना चाहती हूँ कि जितने भी देशभक्त लोग है उनका एक रवहिया मैंने देखा है कि आप कोई सहाइथा नहीं करता है वो यह कहते हैं कि अगर आप देशभक्ति के बारे में बात करते हैं देश के लिए कुछ करते तो आप कौंजा हम पैसान कर रहे हैं आप खुद के लिए अपने लिए यह कर रहे हैं वो कहते हैं हमारे पास ना पैसे हैं ना हमें ठूसने आते हैं ना आप सिर्फ एक गावर्मेंट सर्वेंट है और महाराष्ट्रा के लोग आपसे रेजोनेट नहीं करते हैं, वो आपसे खुश नहीं है, सत्ताएं आती जाती है, लेकिन जो इनसान एक बार समान खो देता है, चीफ मिनिस्टर, वो उसे नहीं पा सकता है, जैहिंद!